हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग? आशा करती हूँ आप सब अच्छे होंगे। तो ये देखिए, आज मैं लिए आपके लिए लाई हूँ एक नई रेसिपी। ये है सीताफल की या कद्दू की सब्ज़ी। तो ये जब मेरे घर में बनती हैं तो इसे बच्चे बड़े शौक़ से खाते हैं। बहुत से बच्चे हैं जो इसे पसंद नहीं करते, लेकिन मेरे बच्चों के बहुत पसंद है। पम्पकिन की सब्ज़ी खा बोलते हैं और मोस्टली मैं इसके साथ पूरी बनाती हूँ, कभी कभी रोटी भी बना लेती हूँ। तो आप लोगों को जिसके साथ ही पसंद हो आप उसके साथ इसको बनाएँ। देखिए कैसे बनाते हैं इसको। तो ऐसे हमने ले लिया है ये सीताफल। इसको हम ऐसे काट लेंगे छोटे छोटे स्लाइस में और फिर इसका छिलका हटा लेंगे, क्योंकि ये थोड़ा हार्ड होता है, ये पकने में समय लगाता है। तो ऐसे करके इसका छिलका हटा लेंगे। ऐसे करके इसको हम सारे को काट लेंगे। और ये देखिए ऐसे इसको हम हटा लेंगे। जो इसके अंदर ये सॉफ्ट वाला पार्ट है उसमें से सिर्फ हम बीज हटा देंगे और जो रेशे हैं उसके पम्पकिन के उन्हें नहीं हटाएंगे, उसे हम डाल लेंगे सब्जी में। तो ये देखिए ऐसे करके हम इनको काट लेंगे। जो हमारे न्यू न्यू शुरू किया जिन्होंने कुकिंग सीखना, तो इसलिए मैं उनको सब कुछ छिलका उतारना और काटना सब कुछ डिटेल में बता रही हूँ, तो वो लोग ध्यान से देख ले और इसको बनाना बहुत आसान है। ये देखिए जो इसका सॉफ्ट पार्ट है इसके मैंने बस बीज हटा दिए हैं और ये रेशे नहीं हटाए हैं, इसको भी हम इसमें डाल लेंगे, ये भी बहुत अच्छा लगता है। तो आप लोग इसको कैसे बनाते हैं आप बताइएगा ज़रूर कमेंट करके। हो सकता है आप मेरे से डिफरेंट तरीके से बनाते हो तो मैं भी ट्राई करूँगी आपकी रेसिपी। ये देखिए हमने ले लिया सरसों का तेल और इसमें डालेंगे मेथी दाना। आप जो भी कुकिंग ऑयल लेते हो आप वो ले लें। और इसमें हम ऐड कर देंगे थोड़े से खड़े मसाले। इसमें जाएगी साबुत लाल मिर्च, ये जाएंगी दो काली इलायची हैं, तेज़पत्ता और एक दालचीनी का टुकड़ा भी हम इसमें डाल देंगे। साबुत मसाले के साथ बड़ी अच्छी खुशबू आती है और ये जैसे भंडारे वगैरह में बनते हैं बहुत अच्छी लगती है ये सब्ज़ी। तो ये मैं इसी तरह से बना रही हूँ थोड़ा हलवाई स्टाइल में। तो आप लोग भी इसको ऐसे ही बनाइएगा, खाइएगा और अपने एक्सपीरियंस शेयर करना ना भूलिएगा। ये देखिए हमारी प्याज जब हो गई थी ब्राउन, अब इसमें हम ऐड कर देंगे टमाटर का पेस्ट। आप हरी मिर्च डालना चाहें इसमें तो हरी मिर्च भी ऐड कर सकते हैं इस टाइम पर। और अब इसको हम थोड़ा सा ऐसे भून लेंगे। जब ये तेल छोड़ देंगे हमारा टमाटर का मसाला, अब इसमें हम ये ड्राई मसाले ऐड कर देंगे, नमक, मिर्च, हल्दी, धनिया, थोड़ी सी कश्मीरी मिर्च है ताकि उससे बहुत अच्छा कलर आए हमारी सब्ज़ी का, क्योंकि हम बना रहे हैं हलवाई स्टाइल में तो थोड़ा उसका कलर अच्छा हो जाएगा, रिच कलर आ जाता है कश्मीरी मिर्च डालने से। बस इस स्टेज पे हम इसमें ऐड कर देंगे सब्ज़ी जो हमने काट लिया था अपना सीताफल या कद्दू। अब इसको हम अच्छे से मिक्स कर देंगे और थोड़ा सा इसमें कर देंगे पानी ऐड, और बस इसको हम धीमी धीमी आंच पर पका लेंगे।
और बस हमारी सब्ज़ी हो जाएगी झटपट से तैयार। तो आप इसको पूरी के साथ बनाना चाहे पूरी के साथ बना ले, रोटी के साथ बनाना चाहे रोटी के साथ। और आप इसके साथ रायता बनाएँ। और ये राइस के साथ भी अच्छी लगती है, अगर आप लोगों ने खाया होगा तो। जिन लोगों ने खाया होगा उन्हें पता होगा ये चीज़ राइस के साथ भी अच्छी लगती है सीताफल की सब्ज़ी। जो लोग होते हैं जिनको राइस से सब्ज़ी, हर कोई सब्ज़ी पसंद होती है तो सबकी अपनी अपनी पसंद है। कुछ लोग रोटी से ही पसंद करते हैं इसको खाना। तो मेरे घर में तो रोटी, राइस सबके साथ ही खाई जाती है। कभी कभी पूरी भी बना लेते हैं, लेकिन गर्मी के मौसम में तो कम ही पूरी बनाते हैं। अभी पक चुकी है हमारी सब्ज़ी, अब इसमें हम डाल देंगे अमचूर पाउडर। ये देखिए, अब इसको मिक्स कर देंगे हम। और इसमें थोड़ा सा अगर आप कोई मीठी बनानी है, खट्टी मीठी सब्ज़ी बनाते हैं जैसे हलवाई तो इसमें थोड़ा सा आपके पास गुड़ हो वो डाल दें, नहीं तो चीनी डाल दें। मेरे पास ये गुड़ का पाउडर था, जिसे हम शक्कर कहते हैं यहाँ पर हमारे इधर तो वो डाल दिए मैंने। तो आपको जितना थोड़ा मीठा खट्टा पसंद हो आप उस हिसाब से एडजस्ट कर लें। और बस थोड़ा सा डाल दें इसमें गरम मसाला और ऊपर से डाल देंगे थोड़ा सा गार्निशिंग के लिए हरा धनिया। तैयार हो गई है हमारी सीताफल की सब्ज़ी। तो फ्रेंड्स, आपको रेसिपी कैसी लगी? अगर पसंद आई है तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.